नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं गुलगुल्ला के बेस्ट ट्रीटमेंट के बारे में। गुलगुल्ला जिसे मम्प्स कहते हैं इंग्लिश में और उसे जनरली लोकल भाषा में गलफुल्ली भी कहा जाता है। इसके इंट्रोडक्शन के बारे में देखेंगे पहले, उसके बाद साइन एंड सिम्टम्स के बारे में देखेंगे कि कैसे ये होता है, उसके बाद किन कारणों से होता है उसके कॉजेज़ के बारे में हम देखेंगे, उसके बाद ट्रीटमेंट के बारे में फाइनली देखेंगे कि आखिर कौन सा मेडिसिन यूज़ किया जाता है और कब तक इसको लेना चाहिए, कौन कौन सा चीज़ इसका कॉम्पोजिशन मिला होता है और कौन सा मेडिसिन में कौन सा कॉम्पोजिशन मिला होता है। तो इसे लास्ट तक जरूर देखिए ताकि हम आपको सारे चीज़ों को बहुत क्लियर में बता सकें। दोस्तों देखिए, गुलगुल्ला जिसे मम्प्स कहते हैं, ये एक वायरस से फैलता है। ये ये हाईली कंटेजियस वायरस होता है। अब ये किसी में भी फैल सकता है, कभी भी। ज़्यादातर ये बच्चों में होता है ये, और तीसरा जो है ये विंटर के सीज़न में ज़्यादातर होता है। ज़्यादातर बच्चों में विंटर के सीज़न में होता है। कुछ इस प्रकार का ये होता है। ये देख रहे हैं, ये स्वेलन हो जाता है आपका पेरोटिड ग्लैंड, तो ऐसा कुछ होता है। ये देखिए, ये ज़्यादा फैलता है वायरस की वजह से। ये फूला हुआ गाल कुछ इस प्रकार का। फाइनली देखें तो यहाँ पे कुछ ऐसा फूल जाता है, ये देख रहे हैं ऐसा, तो ऐसा कुछ होता है ये। I hope कि आपको समझ में आया होगा। अब इसका साइन एंड सिम्टम्स के बारे में देखते हैं। तो ये देखिए, पहला तो है आपका पेरोटिड ग्लैंड है, वो फूल जाता है, ये ऐसा होगा। दूसरा जो है फीवर हो सकता है, हेडेक हो सकता है, एनोरेक्सिया जिसे वजन कम होना ये हो सकता है, या फिर रेस्टलेसनेस जैसी बेचैनी जैसे हो, होना ऐसा हो सकता है, या फिर पेन हो सकता है गाल पे, ऐसा हो सकता है, या फिर इन्फ्लामेशन हो सकता है जैसे टेस्टिस हो गया, ओवरीज हो गया, या फिर ब्रेन हो गया, या फिर मेनिंजेस, पेनक्रियास, इन सभी चीज़ों में सूजन जैसी समस्याएं हो सकती हैं। तो ऐसा कुछ ये होता है मम्प्स। अब फाइनली देखें तो कुछ इस प्रकार का देख रहे हैं, इसी जगह पे ये हो जाता है मम्प्स, और यही जो है ऊपर की ओर फैल जाता है, फूल जाता है। तो इसी को बोलते हैं कि मम्प्स हो गया है, गलफुल्ली हो गया। यहाँ पे देख रहे हैं ये ऐसा हो गया। ये इसके इसके चक्कर में हो सकता है कि आपको बुखार आए, बुखार आए, वज़न कम हो जाए, या फिर ऐसा हो सकता है कि आपको बहुत दर्द करे, ऐसा समस्याएं हो सकती हैं। ये किन कारणों से होता है तो आपको बताएं कि मम्प्स वायरस की वजह से होता है। और ये जो जीनस इसको कहा जाता है वो होता है रिबुला वायरस इसको बोला जाता है। कुछ इस प्रकार का ये वायरस होता है, ये देख रहे हैं, ऐसा ही कुछ ये वायरस होता है। तो ऐसा कुछ ये वायरस होता है और ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन इसको बोलते हैं, ऐसा कुछ होता है। यहाँ पे आपका पेरोटिड ग्लैंड है, बच्चों में ज़्यादातर ये वो देखा जाता है कि वो सूज जाता है। अब इसके ट्रीटमेंट के बारे में देखिए तो क्या लिया जाता है, तो इसमें अगर अगर बड़ों में हुआ है तो उस समय लिया जाता है टैबलेट जो है एजिथ्रोमाइसिन 500 mg के स्टेट में आता है, उसको दिया जाता है। इसका ब्रांड अलग अलग हो सकता है, लेकिन एजिथ्रोमाइसिन कंपोजिशन होना चाहिए। ये एक एंटीबायोटिक है। तीस दूसरा जो है वो है ज़ेरोडोल एसपी, ये एक दर्द और सूजन को कम करने वाली दवाइयाँ हैं, तो इसको यूज़ किया जाता है। और तीसरा जो टैबलेट है वो लिवोसिट्रिजिन है, इसका यूज़ किया जाता है। उसके बाद जो है वो आपका बेटनीसोल है, ये एक स्टेरॉयड है जो कि आपके इन्फ्लामेशन को दूर करने का काम करता है। और जो पांचवा जो मेडिसिन है वो है रेंटॉप है, ये आपके गैस को, जो गैस बनेगा एंटीबायोटिक खाने से, तो उसको रिलीफ देने का काम करता है, गैस को ख़त्म करता है। तो ऐसा कुछ ये टैबलेट है। इन टैबलेट को अगर यूज़ किया जाए, दिन में एक एक बार यूज़ किया जाए, पाँच दिनों में फ़र्क दिखना स्टार्ट हो जाएगा, हो सकता है ठीक हो जाए और ऐसा होगा। उसके बाद फिर ट्रीटमेंट के तौर पे आप बेड रेस्ट ज़रूर करें, उसको गर्म पानी से गार्गल करें, ये कर सकते हैं, प्रिकॉशन में रख सकते हैं। उसके बाद फिर जो है वो आप इसका वैक्सीन होता है एक, वो वैक्सीन ज़रूर लें, तो ऐसा कुछ करने से ये ठीक हो जाता है। I hope कि आपको समझ में आया होगा दोस्तों। अगर इसका PDF लेना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं। जिस जुड़ने का प्रोसेस ये है कि आप इस नंबर पे व्हाट्सअप कीजिएगा, लिखिएगा hi I want to join this group और मैसेज किया तो वहाँ पे कुछ आपको आएगा व्हाट्सअप पे और वहाँ पे कुछ पेमेंट कीजिएगा, 499 का पेमेंट कीजिएगा तो आपको एक लिंक मिल जाएगा और उस लिंक को क्लिक करने के बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम को, जिस पे सारे वीडियोज़ का PDF अवेलेबल है और उससे बहुत कुछ सीख सकते हैं, बहुत कुछ जान सकते हैं। तो यही सब है दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक धन्यवाद, जय हिंद।